नमस्क्र दूस्तों और एक नए वीडियो में आपको बहुत-बहुत सवागात है दुस्तों आज किस वीडियो में बात करने वाला हो यूटुब एप से शौट वीडियो बना के बात कैसे आप अपलोड भी कर सकते हो और शौर्ट वीडियो में कैसे अपने वीडियो को इस टैक शॉर्ट कैसे एप लगा सकतो तो चलिए दोसे वीडियो को शूर्गा तो देखते हैं कैसे यूटूब अपसे शॉर्ट वीडियो कैसे बना के कैसे आप यूटुब पर अपलोड भी कर सकते तो चलिए उस वीडियो को शूर करेंगे और नीचे हमलों को मिल जाएका प्लासबल आइक कन तो प्लासबल आइक कन में हम लोगो क्लिक करना है तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग create shot में click करेंगे create shot में click कने होें हम लोग को अपना जो camera है open हो जाएगा और दोस्तों यहाँ पर काफी सोरा option आपको मिल जाता है एड म्यूजिक 15 सेकेंड भी आप यहां से कर सकते हो यहां पर वीडियो अपलोड और यहां पर स्टार्ट का और भी काफी सरफ फ्यूचर जो कि आपको राइट साइड में आपको यहां पर देखने को मिल जाता है एक एक करके सारा डीटेल में हम लोग बात पंदा टोटल हम लोग अभी फ्यूचर हम लोगों को देखने को मिल रहा है इसके साथ और भी फ्यूचर साइड भी हो सकता है इसके साथ हम लोग सबसे पहला भी जो भी है बात करेंगे अगर आपको 15 सेकेंड या 60 सेकेंड का वीडियो आपको चाहिए तो वो आप कैसे उपर में आप देख सकते हो 15 सेकेंड और 60 सेकेंड वीडियो आप यहां पर क्लिक करके आप सिंपली स्लिट का सकते हो यहां पर एक बर क्लिक करेंगे 15 सेकेंड का वीडियो यहां पर स्लिटेट हो जाएगा यहां पर और एक बर क्लिक करेंगे यहां पर 60 सेकेंड का वीडिय क्लिक करेंगे तो यहां पार जो भी अगर अपने 3X में अगर अगर क्लिक कर लेते हो तो वीडियो जो भी रेकॉर्ड अभी अभी स्टार्टिंग करेंगे तो यह जो वीडियो होगा अभी यह टोटली फास्ट हो जाएगा मैं ऐसे धीरे धीरे रेकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो यह जो वीडियो है अभी fast हो जाएगा जैसे यहाँ पर मैं stop करता हूँ right में click करूँगा तो देखें दोस्तों कितना fast हो गया तो यह वीडियो fast हो गया इसे मैं back कर देता हूँ और इसको मैं window में click करता हूँ यह video delete हो जाएगा ठीक है तो अभी क्या है ना अभी हम फिर से हम लोग यहाँ पर speed में click करेंगे और यहाँ पर मैं slow video और एक बर कर लेता हूँ very slow और यहाँ पर start में click करूँगा तो देखें दोस्तों यहाँ पर अभी मैं इसको वीडियो को record किया और इसको मैं stop करता हूँ और यहाँ पर right में click करता तो आपी देखो जो भी वीडियो आपने रेकॉर्डिंग किया वो कितना स्लो में मैंने तो धीरे थोड़ा फास्ट में किया था लेगि यहाँ पर कितना स्लो में आप दिखा रहा है तो वीडियो का जो भी यहाँ पर camera से जो भी record करेंगे आपने fast और slow इस तरह से आप कर सकतो फिलाल दूस्तों यहाँ से मैं back कर देता हूँ उसको मैं delete कर देता हूँ उन्डो में click करके और इस case आपको दो option को आप मिल चुगा है flip और speed और timer का जो option आप देख सकतो timer, timer में आप click करके simple अपने जो भी video है आप timing यहाँ से selected कर सकतो जो timing का जो भी system है आपको उस case में आपको काम पर आएगा माल लिज आपने सामने camera पकरने वाला कोई नहीं है तो आपने simply यहाँ पर timing 10 second, 20 second आप यहाँ पर selected करके आप यहाँ पर start में click कर दीजिए उसी timing के बाद यहाँ पर automatic start हो जाएगा फिर आप वीडियो को shooting कर सकते हो फिला यहाँ पर देख सकते हो यह वीडियो अभी start भी हो चुका है अभी मैं इसको stop कर लेता हो दोस्तों इसके नीचे आपको मिल जाता है green screen green screen में अगर आप click कर लेते हो तो यहाँ पर अपने camera के पीछे अगर कोई भी बंदा ख़रा है उसके पीछे green screen हो जाएगा अगर आप नीचे से यहाँ पर कुछ भी अपने image को slit करते हो तो वो जो image है background पर slit हो जाएगा तो example मैं इसको slit करता हूँ इसी photo को और यहाँ पर मैं done पर click करूँगा तो यहाँ पर देखिए इंसान होना चाहिए camera के सामने example मैं ही इसको camera को सामने कर लेता हूँ तब भी आपको सामने आया जाएगा मैं इसको camera को घुमा देता हूँ अभी देख सकतो हमारा जो background है background के जो पीछे है यहाँ पर जो भी मैंने यहाँ पर photo को slit का हूँ वो photo यहाँ पर देखने को मिल रहा है अभी थोड़ा अगर मैं बाहर में होता तो रोशनी है बहुत अच्छा होता shooting भी बहुत अच्छी से हो जाता फिलाल दोसरे मैं पर start कर लेता हूँ recording को तो यहाँ पर अभी record भी हो रहा है तो guys इस तरह से आप background को भी slit का सकता हो इसको मैं stop करता हूँ right में click करूँगा green screen को बंद करने के लिए आपको simple आपको यहाँ पर touch करना है और यहाँ पर आपको non पर आपको select करना है और done पर click कर देना है आप देखेंगे green screen भी बंद हो जाएगा guys इसके बाद आपको नीचे मिल जाता है retouch का option retouch को अगर आपने on कर देते हो face पे pimple और बहुत सरफ चीज़ देखता है तो retouch क्या करता है retouch बहुती अपना जो face से बहुती सुंदर करने का कोशिस करता है तो retouch का option का अप यह अच्छा का future आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है इसके साथ आपको नीचे मिल जाता है filter में अगर आप touch करेंगे बहुत सरफ filter आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है आप चाया तो camera में use कर सकते हो फिलाल दोस्तों मैं कुछ भी filter नहीं use करने वाला हूँ इसके नीचे आपको मिल जाता है तो इसमें अगर आप क्लिक करेंगे तो थोड़ा धुल-धुला type को यहाँ पर आपको camera आपको हो जाएगा फिलाल दोस्तों इसको मैं बंध ही करनेता हूँ फिर दोस्तों इसके नीचे आपको मिल जाएगा lighting का option यह भी काफी आच्छागा सा option है अगर आप किसी भी जागा पर अंधेरा थोड़ा type कर लग रहा है तो lighting में क्लिक करते हैं थोड़ा उजला type को लाएगा थोड़ा आपको उजला type को लाएगा ठेके तो उसके नीचे आपको मिल जाता है फ्लास का option आप चाहते है इसको फ्लास on off भी कर सकते हो इसके नीचे दोस्तों आपको मिल जाता है trim जो भी वीडियो अपने record किया आप उसी वीडियो को simply trim पे क्लिक करके आप वीडियो को आप cut भी कर सकते हो फिलाल दोस्तों मैं आपको done पे क्लिक करूंगा और यहाँ पार नीचे मिल जाता है कुलास का option और कुलास में क्लिक करके यह सारा option है आपको हट जाएगा फिर दोस्तों अभी बात करते है जो भी वीडियो आपने बनाया हो उसी वीडियो में background पे music आप कैसे लगा सोगा background पे music लगाने के लिए आपको यहाँ पर music का option है आपको add sound इसमें आपको क्लिक करना है जो भी music आपको पसंद आता है सबसे पहले आप यहाँ पर बजा लीजिए पर टच करके उसके बाद आप यहाँ पर arrow बटन पर टच करते ही आपको जो भी music है आप एड हो जाएगा आप चाहे तो इसली music को change करेंगे फिर से आपको यहांपर touch करेंगे आपको है हांपसे आप डिलेट कर देंगे और डिलेट करने के बाद फिर से आप dial sound पे click करते ही जो भी music आप चाहे तो search करके भी ला सकतो आपको यहांपर search करने से भी आजाता है तो यह जो search का option पे आप click करके search कर सकते हूँ इसके बाद दोस्तों जो भी song है आप चाहे तो यहाँ पर save भी कर सकते हो save करने के लिए यहाँ पर जो भी button है इसमें आपको click करते ही है जो video है totally यहाँ पर save भी हो जगा बाद में किसी भी short video के अंदर आप use भी कर सकते हो फिलाल दोस्ते हैं समें cross click करके back कर देता हूँ और इसके बाद अगर आपके पास already video है तो आप अपना file पे जाके simply यहाँ पर click करेंगे तो अपना जो भी file पे आप चाहेंगे उसी short video का आप यहाँ पर upload भी कर सकते हो जैसे example इस video को मैं upload कर लेता हूँ और यहाँ पर done पे click करूँगा और यह जो video है totally यहाँ पर आ जागा तो आप processing होगा और दोस्तों यह जो video है totally यहाँ पर आ चुका है इसके बाद सबसे पहले हम लोग का यहाँ पर right में click करना है और right में click करते ही यह जो total video हम लोग को एक बार play हो जाएगा और दोस्तों यहाँ से simple text भी लिख सकते हो tram line और filter भी add कर सकते हो sound को भी add कर सकते हो फिलाल दोस्तों मैं यहाँ से next में click करूँगा और next में click करते ही आपके सामने इस type का interface सबसे पहले आपको title लिखने का option आपको मिल जाएगा और आप thumbnail भी यहाँ से लगा सकते हो बहुत ही अच्छी बात यह है अब thumbnail भी लगा सकते हो thumbnail बोले तो आप यहाँ पर paintball icon में simply click करेंगे जो भी thumbnail आपको लगता है उसी thumbnail को आप यहाँ से slate कर सकते हो जैसे example दोस्तों मैं इसी thumbnail को रहने देता हूँ ठीक है तो आप चाहिए तो यहाँ से कोई भी एक thumbnail को आप यहाँ पर लगा सकते मालब वीडियो के अंदर जो भी scene है उसी साब से ही आप thumbnail को choice कर सकते तो मैं इसी scene को रहने देता हूँ और यहाँ पर done पर क्लिक करूँगा तो done पर क्लिक करता है देख सकते हो वही जो picture है हम लोग को यहाँ पर मिल जाता है अब दोस्तों बहुत important बात यह है के short video के अंदर अपको hashtag short आपको जुरू से जुरू आपको देना चाहिए तो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हो automatic has short आ चुका है जो आप बार-बार keyword यूज करते हो वह आपको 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 साइजेस्ट भी करता है तो यहाँ पर मैं शौट मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पर video की हिसाब से जो भी लिखना है आपको यहा मैं लिख सकता हूँ तो इसके बाद सिंप्ल आपको नीचे आपको मिल जाता है पब्लिक और बैक करने बाद टोटल यहाँ आपर मैं अपलोड शौट में क्लिक कर देता हो और यह जो वीडियो है टोटल अपना YouTube चैनल पर अपलोड हो जाएगा तो दोस्ते इस तरह से काफ अप्शन का फिसरा फ्यूचर का आप यूज करके बहुती अच्छा कासा आप शौट वीडियो बना सकतो दोस्तों उमीद आपके यह वीडियो पसनांगे वीडियो पसनांगे लाइक किजेगा अगर आपको यह चैनल आपको हेल्पूल लगता है चैनल को सब्सक्राब करके अब बैल आपको अगर गंडिको दावदी जगा जब भी नाइव वीडियो आपको चैनल पर आपको नोटिसनल में सश्वले तो दोस्तों आजके लिए ताए मिलते आएसे इंडिस्टिंग वीडियो को साथ तबले जय हैं पंद मात्रम गाइस